अगर आप चाहते हैं सर्दियों में भी हमारी स्किन इल्यूमिनेटिंग दिखे, इसके अलावा हमारी स्किन ब्राइट, सॉफ्ट और सपल दिखे और चाहते हैं कि ड्राइनेस विंटर सीजन में हमारे फेस से, हमारी स्किन से कोसों दूर रहे, तो ये मास्क आपके लिए ही है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। मैं हूं Sabiha Javed और आज की जो मेरी वीडियो है वो विंटर स्पेशल वीडियो है, क्योंकि आज मैं आपको एक ऐसा फेस मास्क बताने जा रही हूं जिसको यूज करके अपने स्किन की ड्राइनेस को दूर कर सकते हो। इसके अलावा ये फेस मास्क हमारी स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करेगा, उसकी कॉम्प्लेक्शन को ब्राइटन अप करेगा, साथ ही ये हमारी स्किन को ग्लोइंग और इल्यूमिनेटिंग बना देगा। विंटर सीजन में 99% लोगों को ड्राइनेस की प्रॉब्लम रहती है, क्योंकि मौसम जो है वो काफी ज्यादा सर्द हो जाता है, जिसकी वजह से हमारी स्किन ड्राई होने लगती है। कोई भी मॉइस्चराइजिंग क्रीम या फिर लोशन यूज करने के बाद भी फौरी तौर पर हमारी स्किन को मॉइस्चराइजेशन मिल जाती है, लेकिन डीपली वो हमारे कवर अप नहीं कर पाता है। आज मैं आपके लिए एक ऐसा फेस मास्क लेके आई हूँ जिसको आप सिर्फ हफ्ते में एक बार भी यूज करेंगे तो आपकी स्किन की ड्राइनेस, उसकी फ्लैकीनेस हर किसी की स्किन पर इफेक्टिव रहेगा, चाहे वो टीनेजर्स हों या फिर किसी भी एज के हों। ये मास्क आपकी स्किन की ड्राइनेस को कम्प्लीटली खत्म कर देगा। इसके अलावा ये हमारे स्किन को एक्सफोलिएट भी करेगा, साथ ही स्किन के कॉम्प्लेक्शन को ब्राइटन अप करेगा, हमारे स्किन को यूथफुल ग्लोइंग इल्यूमिनेट बना देगा। सिर्फ एक बार के यूज करने में ही आपको अपने स्किन पर काफी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ये मास्क रात में मैंने अपने फेस पर अप्लाई किया था और सुबह मैंने जब अपने फेस को देखा तो मैं हैरान रह गई कि इतने इजी इंग्रेडिएंट के साथ भी मेरा फेस काफी इल्यूमिनेट हो गया था, स्किन पर शाइन आ गई थी, डेड सेल्स रिमूव हो गए थे। मैंने सोचा आपके साथ भी ये फेस मास्क शेयर किया जाए जिससे आप भी इसके बेनिफिट्स ले सकें, क्योंकि इतने इजी इंग्रेडिएंट के साथ ये मास्क मैंने रेडी किया है जिससे कि आप इस फेस मास्क को सेकंडों में बनाकर अपने फेस पर अप्लाई कर सकें। तो बिना देर किए चलिए रेमेडी शुरू कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि काफी तरीके की वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। पूरी वीडियो देखने के बाद वीडियो को लाइक भी जरूर कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कमेंट भी जरूर ऐड कीजिएगा। तो चलिए रेमेडी शुरू कर लेते हैं। इसके लिए हमें सबसे पहले रॉ मिल्क चाहिए, जो कि हर किसी के घर में डेली आता ही है। रॉ मिल्क यानी कच्चे दूध को आप किसी भी बाउल वगैरह में करके उसको फ्रीज में पाँच छः घंटे के लिए छोड़ दीजिएगा। जब उसके ऊपर क्रीम आ जाएगी यानी मलाई आ जाएगी तो आपको यही मलाई चाहिए, आपको बॉइल्ड मिल्क की मलाई नहीं लेनी है, सिर्फ यही कच्चे दूध की आपको मलाई चाहिए, क्योंकि इसमें काफी ज्यादा फैटी एसिड्स होते हैं और ऐसे सैचुरेटेड फैट्स होते हैं जो हमारी स्किन में डीपली पेनिट्रेट होकर उसको डीपली मॉइस्चराइज और हाइड्रेट बनाती है, ड्राइनेस को रिड्यूस कर देती है, स्किन को इवन टोन बनाती है। साथ ही इसमें लैक्टिक एसिड भी होता है जो हमारे स्किन के डेड सेल्स को रिमूव करता है, हमारे कॉम्प्लेक्शन को ब्राइट करता है, साथ ही हमारे स्किन को सॉफ्ट और इवन टोन बना देता है। एक से दो चम्मच ये कच्चे दूध की मलाई ले लूंगी। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूंगी व्हीट फ्लोर।
इसमें काफ़ी सारे विटामिन्स और प्रोटीन्स होते हैं जो हमारी स्किन में एजिंग प्रोसेस को स्लो करता है। प्रोटीन हमारी स्किन को यंग बनाते हैं, उसको स्मूथ और सॉफ्ट बनाते हैं। इसी की ही रोटियाँ बनाकर हमारे घरों में खाई जाती हैं। तो ये आटा हर किसी के घर में मिल जाता है। इसमें जिंक और विटामिन ई होते हैं जो हमारी स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करते हैं, उसको ग्लोइंग और सॉफ्ट बनाते हैं। इसके अलावा ये हमारी स्किन की डेड सेल्स को अच्छी तरीके से रिमूव कर देता है। न्यू सेल्स रीजनरेट होते हैं। एक चम्मच में इसमें ऐड कर लूंगी गेहूं का आटा। हमारा जो थर्ड इंग्रेडिएंट ऐड होने वाला है वो है हनी। इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती हैं जिसकी वजह से हमारे स्किन में कोई भी पिंपल वगैरह की प्रॉब्लम है वो क्रिएट नहीं हो पाती है। इसको अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद तो अपने पूरे फेस पर अप्लाई कर लेंगे। तो मैं इसको अपने अंडर आइज और अपर आइज पर भी इसको अच्छी तरीके से अप्लाई कर लूंगी, जिससे कि मेरी आइज और अंडर आइज में जो डार्क सर्कल वगैरह हैं उनको भी ट्रीट करे। ये तीनों इंग्रेडिएंट का जो कॉम्बिनेशन है ये हमारी स्किन की टैनिंग को भी रिमूव कर देता है, स्किन की डलनेस को रिड्यूस करेगा, साथ ही ये हमारी स्किन को ग्लोइंग और इल्यूमिनेट बना देगा। इसको अप्लाई करने के बाद 15 से 20 मिनट के लिए मैं इसको ऐसे ही छोड़ दूंगी, ड्राई हो जाएगा। उसके बाद इसको रब करके अच्छी तरीके से अपने फेस से उतार दूंगी। बत्तियां बन बन के हमारे फेस से उतर जाएगा, डेड सेल्स और टैनिंग को भी निकाल लाएगा। ल्यूक वार्म वाटर से इसको वॉश कर लेंगे। ये मास्क आपको रात में अप्लाई करना है। इस मास्क को आपको हफ्ते में 2 से 3 बार रात में ही अप्लाई करना है और सुबह आपके फेस पर आपको इल्यूमिनेटिंग और ब्राइटनिंग इफेक्ट देखने को मिलेगा। तो ये थी मेरी आज की छोटी सी वीडियो। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।